हेलो स्टूडेंट्स, आपका मेरे चैनल स्मार्ट स्टडी में स्वागत है। स्टूडेंट्स, आज हम शिक्षा निदेशालय की तरफ से दी जाने वाली कार्यपत्रक नंबर 28 करेंगे, जो कि class 6 की है और विषय है विज्ञान। ये वर्कशीट 27 जनवरी 2021 की है। तो आइए शुरू करते हैं आज की वर्कशीट। वर्कशीट शुरू करने से पहले प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। तो आइए देखते हैं आज की वर्कशीट, सजीव एवं उनका परिवेश। नीचे दिए गए चित्रों में रंग भरिए और उनके आवास को पहचानते हुए तीन विशेषताएं लिखिए। तो बेटा सबसे पहले यहाँ पे एक क्वेश्चन बनता है कि आवास किसे कहते हैं। आवास किसे कहा जाता है बेटा? आवास हम पिछली वर्कशीट में भी देखे थे, जहाँ पे जीव रहते हैं उसे हम क्या कहते हैं? आवास कहते हैं। जहाँ पे जो जीव रहते हैं उन्हें हम क्या कहते हैं? उनका आवास कहते हैं। तो यहाँ पे सबसे फर्स्ट पिक्चर ये क्या है? मरुस्थलीय आवास। इसे हम क्या कहेंगे? मरुस्थलीय आवास। तो यहाँ पे रहने वाले जीवों की विशेषताएं बतानी है कि यहाँ पे किस तरह के जीवों, जीव आपको यहाँ पे मिलेंगे। तो यहाँ पे आपको ये नहीं बताना है कि यहाँ पे बहुत ड्राई, यहाँ पे हम मौसम के बारे में आपको नहीं बताना है कि यहाँ पे गर्मी बहुत ज़्यादा होती है, यहाँ पे आपको जीव जो है वो जो टेम्परेचर है ज़्यादा रहता है, मिट्टी होती है। तो आवास का मतलब है उन जीवों के बारे में बताइए कि उनमें क्या-क्या विशेषताएँ पाई जाती हैं। तो देखिए यहाँ पे किस तरह के जानवर मिलते हैं। पहले तो हमें देखना है ऊँट, कैक्टस, कैमलियन, है ना, नागफनी जिसे हम कहते हैं, ये देखो नागफनी हो गया, है ना। तो इस तरह के पौधे यहाँ पे, पौधे और जीव जंतु यहाँ पे पाए जाते हैं। तो इनमें क्या विशेषताएं होती हैं, इनमें देखो क्या क्या विशेषताएं होती है बेटा। देखो यहाँ पे जो ऊँट है, देखो इनमें पानी की आवश्यकता बहुत, क्योंकि यहाँ पे पानी बहुत कम मात्रा में पाया जाता है। मरुस्थलीय जो भी रेगिस्तान होते हैं वहाँ पे पानी कम पाया जाता है। तो ऐसे, ऐसी जगहों पर जो जीव होते हैं, चाहे पेड़, पेड़ पौधे हों, चाहे जीव जंतु हो, एनिमल्स हो, उनमें क्या होता है, पानी की आवश्यकता थोड़ी कम हो जाती है। जैसे कि अगर हम ऊँट की बात करें तो ये अपने शरीर के अंदर वसा और पानी का संग्रह कर लेता है और जब उसको ज़रूरत होती है उसका यूज़ कर लेता है। इसी तरह अगर पौधों की बात करें तो पौधों में क्या होगा बेटा, देखो जो पौधे हैं वो किसमें यहाँ पे कांटों में परिवर्तित हो गए। ये जो इसकी पत्तियाँ होती है वो कांटों में परिवर्तित हो जाती है, जिससे कि वाष्पोत्सर्जन ना हो, मतलब पानी का लॉस ना हो, और इसका जो तना है वो हरा रंग का हो जाता है। तो आपको इसमें क्या करना है, इसके रंग भी भरने हैं। तो आप रंग किस तरह से भरेंगे, देखो बेटा इसमें जो तना है वो कैसा हो जाता है, हरे रंग का हो जाता है। तो आप यहाँ से इस तरह से देखो इसका कलर भर देंगे, ठीक है। कैमलियन इस तरह से कलरफुल आपको यहाँ पे कैमलियन दिखाया जाएगा, ठीक है। और ये भी देखो, ये भी क्या हो जाएगा, ये आपको सुंदर सुंदर कलर भरने हैं। ब्राउन कलर में क्या हो जाएगा, देखो ये जो कैमल है ये कैसा हो जाएगा, ब्राउन कलर का हो जाएगा। तो इसमें सुंदर से आप अपनी तरह से जो आपको अच्छे लगते हैं, जो कलर आपने इनको देखे हैं उस तरह का इनमें कलर भरिएगा। तो इनकी विशेषताएँ लिखते हैं, आइए करते हैं इसका आंसर हम। देखिए बेटा इसका आंसर मरुस्थलीय आवास, पहले आप लिखेंगे मरुस्थलीय आवास। अब देखिए मरुस्थलीय आवास में रहने वाले जीवों को जल की आवश्यकता कम होती है। जल की आवश्यकता क्या हो जाती है, इनको कम हो जाती है। और वसा और पानी को संग्रहित करने के लिए विशेष संरचनाएं होती है। और इनमें क्या होता है, वसा और पानी को संग्रहित करने के लिए विशेष संरचनाएं होती है। इसका उदाहरण हो जाएगा ऊँट।
पौधों की पत्तियां कांटों में परिवर्तित हो जाती है। पौधों की जो पत्तियां होती है वो कांटों में परिवर्तित हो जाती है, क्यों? जिससे कि वाष्पोत्सर्जन ना हो, पानी का लॉस कम हो और जो तना है वो हरा हो जाता है। उदाहरण कैक्टस। तो ये देखिए इसका इस तरह से थोड़ा सा लेंथी क्वेश्चन है बेटा, आपको एक ही तीन ही तो क्वेश्चन है वर्कशीट में, तो थोड़े आपको लिखने पड़ेंगे यहाँ पे कि इन जीवों में जल की आवश्यकता बहुत कम होती है, पानी और वसा को संग्रहित करने के लिए विशेष संरचनाएं होती है, जैसे ऊँट में कुबड़ बोलते हैं हम उसको, और पौधों की जो पत्तियां हैं वो कांटों में परिवर्तित हो जाती है और तना हरा हो जाता है। उदाहरण कैक्टस। अब हम करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। देखिए बेटा, देखिए नेक्स्ट में आपको क्या दिखाया गया बेटा, देखो इस पिक्चर में देखिए यहाँ पे आपको पर्वत दिखाए गए हैं, पेड़ दिखाए गए हैं, हाथी, जिराफ, देखिए शेर, बंदर, मगरमच्छ, इस तरह के जानवर दिखाए गए। तो ये कौन सा आवास है बेटा? ये है, इसे हम कहेंगे स्थलीय आवास। इसे क्या कहा जाएगा? स्थलीय आवास, जिसके अंदर देखो कौन कौन से आवास आ जाएंगे, जिसके अंदर घास, पर्वतीय है ना, ये सारे आवास यहाँ पे पर्वत दिखाई दे रहे हैं आपको, यहाँ पर्वत दिखाई दे रहे हैं, है ना। तो घास स्थान, घासीय स्थान बोलेंगे इसको, पर्वतीय स्थल बोलेंगे। तो इस तरह का हम इसे कंबाइनली क्या बोलते हैं, स्थलीय, हम इसे क्या बोल देंगे, स्थलीय आवास बोल देंगे हम इसे। तो देखिए यहाँ पे जो रहने वाले जीव हैं क्या होंगे, अच्छे शिकारी होते हैं यहाँ पे रहने वाले जीव। इसके अलावा क्या होते हैं, जैसे देखो जिराफ की गर्दन लंबी हो गई ना, इस तरह से उनमें कुछ अनुकूलन पाया जाता है। ये शरीर में क्या होते हैं, शक्तिशाली होते हैं, थोड़े मजबूत होते हैं इनके शरीर ना, और ये शाकाहारी और मांसाहारी दोनों ही प्रकार के होते हैं। बड़े बड़े पेड़ पौधे यहाँ पे पाए जाते हैं। तो आइए करते हैं इसका आंसर हम। और इसमें कलर बच्चे, इसमें कलर भी भरना है आपको, तो आप देखेंगे हाथी में आप कलर भरेंगे, यहाँ पे पर्वत में आप अच्छा सा कलर अपनी तरह से आप देखो। अब आप सिक्स क्लास के बच्चे हो गए, बड़े बच्चे हो गए, तो आप इसके अंदर सुंदर सा कलर आप कर सकते हैं। तो आप इसके अंदर सुंदर से ये पिक्चर बनाइएगा अपनी नोटबुक में, आपको एक पिक्चर बनानी है नोटबुक में और उसमें सुंदर सुंदर कलर करने हैं आपको, ठीक है स्टूडेंट्स। तो अब करते हैं इसकी विशेषताएं। साथ में पहले पिक्चर बनाइएगा, उसमें कलर कीजिएगा, उसके नीचे उसकी विशेषताएँ लिखिएगा। तो करते हैं इसकी विशेषताएँ। तो देखिए इसका आंसर बेटा स्थलीय आवास, पहले आप लिखेंगे स्थलीय आवास। घास और पर्वतीय दोनों की बात हो रही है यहाँ पे। घास और पर्वतीय या स्थलीय आवास में रहने वाले जीव शक्तिशाली जीव होते हैं। कैसे होते हैं? थोड़े शक्तिशाली होते हैं, शिकार करना आता है इनको ना, इस तरह के जीव होते हैं। यह मांसाहारी और शाकाहारी दोनों ही प्रकार के होते हैं। इसमें कुछ जीव हैं, जैसे कि हिरन की बात करें तो शाकाहारी हो गया, शेर की बात करें तो मांसाहारी हो गया। जीवन यापन करने के लिए इन्हें पानी की आवश्यकता होती है। जैसे कि अभी हमने मरुस्थली में पढ़ा था कि पानी की कम आवश्यकता होती है, लेकिन इन्हें अगर हम कंपेरेटिवली इन्हें क्या होती है, पानी की आवश्यकता ज़्यादा होती है। तो उदाहरण में शेर, हाथी, हिरण, कुछ भी आप उदाहरण लिख सकते हैं यहाँ पे, ठीक है। तो ये हो गया नंबर टू पे आप लिख देंगे स्थलीय आवास। अब हम करते हैं नेक्स्ट। देखिए नेक्स्ट में क्या दिखाया गया है बेटा, यहाँ पर आप देखिए, यहाँ पे क्या दिखाए गए, पौधे दिखाए गए हैं, जलीय पौधे दिखाई दिए गए हैं आपको, मछलियाँ दिखाई दे रही है। तो ये देखो ये कौन सा आवास है बेटा, जलीय आवास। इसे हम क्या कहेंगे, जलीय आवास।
ये कौन सा आवास होगा? जलीय आवास। इसमें आप सुंदर सुंदर पहले तो आपको कलर भरने हैं। अब जलीय आवास में देखो, जैसे कि मछलियों की बात करते हैं, मछलियों में क्या होता है, श्वसन के लिए विशेष संरचनाएं पाई जाती है जिन्हें गिल कहा जाता है। जैसे हमारे अंदर लंग्स होते हैं श्वसन के लिए, वैसे मछलियों में क्या होते हैं, गिल्स होते हैं जिसके द्वारा वो श्वसन करते हैं। और अगर पौधों की बात की जाए तो पौधे क्या हो जाते हैं, थोड़े हल्के हो जाते हैं और ऊपर देखो तैरते हैं, इस तरह से आपको दिखाई दे रहा है तैरते हैं। अधिकतर पौधे तैरते हैं और कुछ पानी के अंदर सबमर्ज भी बोला जाता है, जो कुछ पानी के अंदर भी होते हैं। तो आइए करते हैं आंसर नंबर थ्री हम। तो देखिए बेटा क्या होगा, जलीय आवास आप लिखेंगे। जलीय आवास में पाए जाने भी वाले जीव धारा रेखी होते हैं। धारा रेखी मतलब कि इस तरह से नुकीला उनका शरीर होता है, एक धारा रेखी शरीर होता है। जितने भी जो जलीय जीव होते हैं उनका लगभग शरीर कैसा होता है, मोस्टली हम कह सकते हैं कि धारा रेखी जीव होते हैं। श्वसन के लिए इनमें विशेष संरचनाएं गिल्स पाई जाती है। श्वसन के लिए क्या होती है, एक विशेष संरचनाएं पाई जाती है जिन्हें क्या कहा जाता है, गिल्स कहा जाता है। और गिल्स पाए जाते हैं, उदाहरण के लिए क्या हो जाएगा, मछली। जलीय पौधे हल्के होते हैं। ये जो पौधे, जब जलीय पौधों की बात करें तो बेटा जलीय पौधे जो होते हैं वो क्या होते हैं, हल्के होते हैं और क्या होते हैं, जल की सतह पर तैरते रहते हैं। क्या करते रहते हैं, जल की सतह पर तैरते रहते हैं। उदाहरण कमल या वाटर हाइसिंथ, कोई भी आप यहाँ पे एग्जाम्पल ले सकते हैं। तो बेटा आज की जो वर्कशीट है वो कंप्लीट होती है। वर्कशीट कंप्लीट करके अपने टीचर से चेक कराइए और प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और शेयर कीजिए। Thank you students.